दोस्तों कैसे हो? फाइनली मैं आ गई एक न्यू वीडियो के साथ। इसमें हम बात कर रहे हैं जिस वैकेंसी की वो बहुत ही खास है और ये वैकेंसी आई है सेंट्रल गवर्नमेंट से, यानी कि केंद्र सरकार से। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Agnipath Indian Navy वैकेंसी के बारे में और इसके लिए दसवीं पास बारहवीं पास अप्लाई कर सकते हैं पूरे भारत से। ऑल इंडिया वैकेंसी है, कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, मेल व फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों Agnipath Indian Navy की वैकेंसी की कंप्लीट डिटेल आ गए हैं। इसका फॉर्म कब से कब तक भरना है संपूर्ण details आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। और दोस्तों मैंने कल आपको अग्निपथ इंडियन एयरफोर्स की वैकेंसी के details बताए थे, उसका फॉर्म आज से भरा जा रहा है, फॉर्म भरना चालू हो चुका है, आप आज से फॉर्म भर सकते हो। वैसे आज रात को आठ बजे मैं आपको उस वैकेंसी का फॉर्म कैसे भरना है पूरा स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भरने का ट्यूटोरियल वीडियो बनाकर डाल दूंगा। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे Agnipath Indian Navy वैकेंसी की कंप्लीट डिटेल। दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको इस वीडियो में सारी जानकारी मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को जरूर से लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए हम चलते हैं अपने वेबसाइट पे और जानते हैं इसकी कंप्लीट डिटेल। दोस्तों फाइनली मैं आ गए अपनी वेबसाइट पे और आप देख सकते हैं यहाँ पे Indian Navy Agneepath की वैकेंसी आई है, जिसके लिए दसवीं व बारहवीं पास अप्लाई करेंगे। सैलरी मिलेगी तीस हज़ार रुपये पर मंथ की। अगर हम बात करते हैं इसकी कंप्लीट वैकेंसी details की तो यहाँ पे रिक्रूटिंग बॉडी है Ministry of Defence और यहाँ पे स्कीम का नाम है Indian Navy Agnipath scheme. Application mode यहाँ पे ऑनलाइन है, मतलब है आपको इसका फॉर्म इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर फिलअप करना होगा। अगर हम बात करते हैं पोस्ट details की तो यहाँ पे दो टाइप के पोस्ट हैं। यहाँ पे पहला पोस्ट है अग्निवीर एसएसआर से, वहीं दूसरा पोस्ट है अग्निवीर मैट्रिक रिक्रूट एमआर से। दोस्तों यहाँ पे टोटल वैकेंसी बताई नहीं गई है, नौ जुलाई को बताई जाएगी। और इसके लिए कौन अप्लाई कर सकते हैं तो ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल व फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, गर्ल्स भी अप्लाई कर सकते हैं, बॉय भी अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन की बात करें तो जॉब लोकेशन रहेगी पूरे भारत में। अगर हम बात करते हैं इसके सैलरी पैकेज की तो सैलरी यहाँ पे मिलती है पहले साल तीस हज़ार रुपये पर मंथ का, दूसरे साल मिलता है तैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ, तीसरे साल मिलता है छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ, वहीं चौथे साल आपको सैलरी मिलती है चालीस हज़ार रुपये प्रति माह। अगर हम बात करते हैं इसके एडुकेशनल details की तो यहाँ पे अग्निवीर एमआर के लिए दसवीं पास अप्लाई करेंगे, वहीं आपको अग्निवीर एसएसआर के लिए बारहवीं पास विथ मैथ्स, फिजिक्स या फिर एक सब्जेक्ट केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है या फिर कंप्यूटर साइंस है तो अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे सिलेक्शन बेस्ड होगा रिटन एग्जाम पीएफटी पर। और आप यहाँ पे मिनिमम हाइट के स्टैंडर्ड्स देख सकते हैं। यहाँ पे मेल candidates के लिए जो मिनिमम हाइट है वो आपको है 157 सेंटीमीटर, वहीं गर्ल्स के लिए आपको मिनिमम हाइट है 152 सेंटीमीटर। विजुअल स्टैंडर्ड भी आप देख सकते हैं, साथ ही आपको फिजिकल टेस्ट के details भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं।
दोस्तों, Agnipath Scheme की मोर details की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप सेलेक्ट होते हो तो आपको पहले छः मंथ का ट्रेनिंग होगा और आपका जॉब ड्यूरेशन जो रहेगा वो आपको चार साल का होगा। आफ्टर फोर इयर्स आपको रिटायरमेंट कर दिया जाएगा, जॉब से निकाल दिया जाएगा। 25% को रखा जाएगा उनके मेरिट पर। और यहाँ पे आपको रिटायरमेंट के बाद क्या-क्या बेनिफिट्स मिलती है तो मैं आपको वो बता देता हूँ। दोस्तों, रिटायरमेंट के बाद यानी कि चार साल के बाद आपको 11.71 लाख का सेवा निधि पैकेज मिलता है। साथ ही आपको स्किल गेन सर्टिफिकेट भी मिलता है, 48 लाख का लाइफ इंश्योरेंस कवर मिलता है और दोस्तों यहाँ पे कोई पेंशन नहीं मिलता है, यही इसकी डिमेरिट है। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं इसकी आयु सीमा की तो यहाँ पे आयु सीमा है जनरल के लिए साढ़े सत्रह से तेईस साल, ओबीसी के लिए है साढ़े सत्रह से छब्बीस साल, वहीं एससी एसटी के लिए है साढ़े सत्रह से अट्ठाईस साल। अगर हम बात करते हैं इसके एप्लीकेशन फ़ीस की तो यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस बताई नहीं गई है। ये स्कीम अनाउंस हुआ था चौदह जून को और इसका डिटेल्ड notification आएगा नौ जुलाई को। इसका फॉर्म भरने का डेट है आपको 15 जुलाई से 30 जुलाई के बीच में, लेकिन सबसे पहले आपको वीडियो के पहले कमेंट में लिंक दिया हुआ है इस वेबसाइट का, इस वेबसाइट पे आइएगा, इस notification को पढ़िएगा डाउनलोड करके और फॉर्म भरने के लिए 15 जुलाई से आप इस लिंक पे क्लिक कर सकते हो। दोस्तों, अभी भी कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो पसंद आई तो जरूर से लाइक और शेयर कर देना। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।